श्कार दोस्तों मैं विशाल पर जापस स्वागत करता हम आपका अपने YouTube चैनल टेक्निकल सपोर्ट विशाल में और दोस्तों आज की इस वीडियो में आप से बात करूँगा कि किस तरीके से आप अपने WhatsApp स्टेटस को बना सकते हो जी हां दोस्तों अगर आप एक स्टेटस चै चाते हो किसी भी तरह का क्लेक्शन बना सकते हो इस वीडियो में दोस्तों आपको WhatsApp स्टेटस बनाना सकते हो और WhatsApp स्टेटस बना सकते हो और WhatsApp स्टेटस बहुत आसानी से आप अपने मोबाइल से बना सकते हो तो चलिए दोस्तों इस वीडियो को शुरू करते हैं और दोस्तों यूज करता है हर एक बंदा इक WhatsApp को यूज करता है तो आपके लिए काफी अच्छे तरीके से आज को WhatsApp status बना मनग बताऊंगा तो चलिए इस वीडियो को छोटे इस इंट्रो के बाद शुरू करते हैं जैसा कि आप सभी देख सकते हो मैं अपने mobile की स्क्रीन पर आ चुका हूँ और mobile की स्क्रीन पर आने के बाद दोस्तो आपको जो मेने वीडियो में description में इस app का लिंक दिया हुआ है तो आप वहाँ से भी इसे डाउनलोड कर सकते हो, या फिर अगर आप डाउनलोड नहीं करना चाहते हैं, तो दोस्तो आप play store पर जाकर कोई click कर इसे डाउनलोड कर सकते हो, एसा interface आपको देखने को मिल जाएगा इस app का, इस app को दोस्तों आपको download करने के बाद आपको क्या करना है किस तरह के से WhatsApp status बनाए सब कुछ इस वीडियो में बताऊंगा तो step by step वीडियो को देखिएगा वीडियो को skip मत करिएगा और छोड़िएगा मत तो चलिए तो दोस्तों यहाँ पर आप देख रहे होगे create a new video पर लिखा हुआ है तो create a new video पर आप जैसे ही क्लिक करोगे आपके सामने कुछ इस इंटरफेस यहाँ पर दिख जाएंगे तो दोस्तों आपके पास जो भी images होगी आपके mobile में वो यहाँ पर show होने लग जाएगी तो फिलाल दोस्तों मैं मेरी image इसको use करूँगा क्योंकि दोस्तों मैं दूसरों की image यहाँ पर नहीं दिखा सकता तो इस तरीके से दोस्तों मैं अपनी video की image या फिर जो status की images होगी वही यहाँ पर save कर लूँगा तो मैं select कर लेता हूँ आप अपनी image select कर सकते हो दोस्तों जिदनी भी आपकी images से मैं अपनी images select कर लेता हूँ जो भी मुझे status पर लगानी है तो इस तरीके से नहीं है यहाँ पर image search select करने के बास दोस्तों आपको यहाँ पर right का option आ रहा होगा, यहाँ पर right को आपकर click कर देना है, और title आप भी जो भी वो title दे सकते हो, जैसा कि दोस्तों मैं यहाँ पर title लिख देता हूँ, विशाल प्रजापत मेरा नाम, तो आप कुछ भी title यहाँ पर दे सकते हो, आपका family जो project अगर वो बना रहे हो, यहाँ पर video play होने लग जाएगी, तो video play होने के बाद दोस्तों मैं यहाँ पर इस sound को थोड़ा off कर दूँगा, क्योंकि दोस्तों मैं sound को play नहीं कर सकता, मुझे copyright नहीं चाहिए, वीडियो में इस तरीके से दोस्तों नहीं हो रहा है मेरा, इसलिए मैं इसको off करने की कोशिश कर रहा हूँ, तो इस तरीके से दोस्तों आप यहाँ पर अपने music को भी add कर सकते हो, मैं अपना यहाँ पर no copyright sound यूज़ कर ले, जिससे मुझे copyright नहीं मिलेगा वीडियो में, आपको इसा भी गाना यहाँ पर use कर सकत जाँगा, तो इस तरीके से दोस्तों आप गाने को भी यहाँ रेविज्विस कर सकते हो, आप देख सकते हो, पुली स्क्रीन में आप पर आप को स्टेटस देखने को कर दो आए इस तरीके से दोस्तों आपको अपने वोडसाप स्टेटस बनाने के लिए दोस्तों आपको कुछ और ज्यादा मेनत नहीं करने पड़ेगी आपको थोड़ा सा और बताऊंगा तो किस तरीके से आपको वोडसाप स्टेटस बनाना है आपको सब कुछ बताऊंगा तो मैं फिला इसको edit करना चाहते हो तो दोस्तों आप यह आप से इसकी direction को बढ़ा सकते हो अगर आपको कुछ दीरे ये वीडियो को दीरे skip करना है या फिर दीरे दीरे चलाना है तो आप इस तरह से timing लगा सकते हो timing लगाने के बाद दोस्तों आप इसको square में रख सकते हो यानि कि फुल जो जो परदा होता है वोटसप का इस तरह के से आप रख सकते हो अगर इसको square में करना चाहते हो तो दोस्तों यहाँ से आपको square में भी कर सकते हो square में करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आप इसमें filter लगा सकते हो कौन से filters आप अच्छे लगते हैं filter लगाने के बाद दोस्तों यह filter host गए filter लगाने के बाद दोस्तों आप यहाँ पर status में ads भी लगाने है font भी लगा सकते हो font यानि जैसे कि दोस्तों अगर आपको कोई song का voice लगाना है या फिर song में कुछ voice डालना है जिसका आपको title देना है या फिर कुछ ads उसमें लगाने है या फिर कुछ logo उसमें डालने है तो दोस्तों आप इस तरीकी से अपनी यहां से images में लगा सकते हो font को font को लगाने के बाद दोस्तों आप quick on पर जैसे click करोगे आपकी जो वीडियो होगी वो बहुत ही दीरे तरीके से skip होने लग जाएगी skip होने के बाद दोस्तों आपको और क्या करना है मैं आपको बताता हूँ तो यहां से आप इसकी themes को भी change कर सकते हो themes देख सकते हो आप दोस्तों किस तरीके से आपको theme देखने को मिल जाती है तो इस तरीके से दोस्तों आप इसको full परदे में भी चला सकते हो यानि कि full screen पर भी चला सकते हो यहां से आपको इसको cinema यह इस तरीके से दोस्तों आप अपनी images को यहां पर लगा सकते हो तो थिम को आप चेंज कर सकते हो जिससे आपकी काफी अच्छी जोए WhatsApp स्टेटस बनेगा तो आप देख लीजेगा एक बार मैं तिम को बता कर दिखा दिता हूँ आपको तो इस तरीके से दोस्तों आप काफी अची तरीके से अपने WhatsApp status को लगा सकते हो WhatsApp status बना सकते हो आप काफी अची तरीके से तो दोस्तों आप देख सकते हो काफी अच्छी तरीके की वोटसप स्टेटस आप यहां से बना सकते हो मैं ज्यादा दोस्तों एडिट नहीं करना चाहता क्योंकि दोस्तों वीडियो बढ़ी हो जाएगी इस तरीके से दोस्तों मैं आपको साधा सिंपल शोट में एक्सप्लाइन करने के लिए आपको वीडियो बना कर दिखा दी आप चाहो तो दोस्तों इसको काफी अच्छी तरीके से वोटसप स्टेटस बना सकते हो जैसा कि मैंने बना कर दिखाए था आपको simple status पर आप बना सकते हो दोस्तो आशा करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी वीडियो पसंद आई तो प्लीज वीडियो को लाइक करेगा आपने दोस्तों के साथ शेयर करेगा और दोस्तों चैनल पर आप नए हो तो चैनल को कर लिजे कर सब्सक्राइब ताकि आने वाली हर वीडियो को आप देख सको कुछ नए वीडियो से सीख सको और दोस्तों आशा करता हूँ वीडियो पसंद आई होगी थेंक्यू फ्रेंड्स जेहिन जेवाज